हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel science guru the best पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। आज मैं लेकर आया हूँ सामान्य विज्ञान की क्लास general science, ठीक है। सामान्य विज्ञान का टॉपिक है पदार्थ की संरचना, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक एनसीईआरटी पैटर्न पर ही बेस्ड ये सारी जो क्लासेज होगी वो इसी बेस इसी पैटर्न पर होगी, यानी नाइन्थ, टेंथ, इलेवंथ और ट्वेल्थ के लेवल की जो भी general science की बातें हैं, ठीक है, वो हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। ये सभी कंपटीशन एग्जाम में, चाहे वो किसी का भी कंपटीशन एग्जाम हो, वहाँ general science जो आता है वहाँ पर आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो चलो शुरू करते हैं आज की क्लास। देखो टॉपिक है हमारा पदार्थ की संरचना। इस वीडियो में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं एक बार थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। पदार्थ की संरचना के बारे में हम पढ़ेंगे, पदार्थ क्या होता है, डेफिनेशन वगैरह परिभाषा पढ़ेंगे, पदार्थ की भौतिक अवस्थाएं कौन सी होती है, भौतिक अवस्था के आधार पर जैसे ठोस, द्रव और गैस, इनके बारे में पढ़ेंगे। फिर रासायनिक संगठन के आधार पर पदार्थ तत्व, यौगिक और मिश्रण, इन तीन भागों में बांटा गया है, इनकी परिभाषा और इनके बारे में समझेंगे। पदार्थ के अवयवी कण, परमाणु और अणु, इनकी परिभाषा, इनमें क्या अंतर है, किस पदार्थ के कैसे अणु होते हैं, परमाणु होते हैं, उनके बारे में बताएंगे आपको। फिर पदार्थ के मौलिक कण जिनसे मिलकर ये अणु और परमाणु बनते हैं, उनके बारे में बात करेंगे, जिसमें electron, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, positron, neutrino और पाई मेसोन और एक है फोटोन। इन कणों के बारे में, इनके आवेश के बारे में और इनके द्रव्यमान के बारे में, इनकी स्थिति के आधार पर आपको सारी डिटेल इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और सब्सक्राइब करना है चैनल को। चलो शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले है पदार्थ की संरचना। तो ये समझने से पहले हम ये समझते हैं कि पदार्थ है क्या या पदार्थ किसे कहते हैं। जैसे हम अपने चारों तरफ बहुत सारे पदार्थ देखते हैं, ठीक है, और जिसमें कुछ विशेष गुण होते हैं, तो ऐसी सामग्री को जैसे पुस्तक है, तो यानी अब हम ये कह सकते हैं कि हमारे चारों तरफ जो कुछ भी हम देख रहे हैं वो वो सारे द्रव्य है, है ना। उन द्रव्य में से कुछ विशेष गुण और संगठन वाला द्रव्य जो है वो पदार्थ है, और एक या एक से अधिक पदार्थों के मिश्रण से बनी हुई विशेष गुण वाली सामग्री जो है उसको हम वस्तु कह देते हैं। जैसे थाली एक वस्तु है, कुर्सी एक वस्तु है, है ना, टेबल एक वस्तु है, पेन एक वस्तु है, किताब एक वस्तु है। तो ये तो हो गया फिजिकल इनका थोड़ा सा जिसके हम बात करते हैं। अब हम मेन जो हमारा है ना वो इस पर इसकी बात करते हैं कि पदार्थ की भौतिक अवस्थाएं और रासायनिक अवस्थाएं कौन कौन सी है, अवयवी कण और ये क्या है। तो अब अगला हमारा टॉपिक है पदार्थ की भौतिक अवस्थाएं। भौतिक अवस्था भौतिक अवस्था के आधार पर पदार्थ ठोस, द्रव और गैस, ठीक है। भौतिक का यहाँ पर अवस्था का, भौतिक अवस्था का मतलब है कि बाहर से, है ना। देखो रासायनिक संगठन और भौतिक संगठन दो होता है। तो भौतिक संगठन का मतलब कि बाहर से देखने पर वो कैसा दिखाई देगा, यानी उसकी अवस्था कैसी है, उसका आकार कैसा है, उसकी आकृति कैसी है। आकार, आकृति, अवस्था, इनके आधार पर पदार्थ को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। और जब हम रासायनिक संगठन की बात करेंगे तो रासायनिक रूप से यानी उनके अंदर रासायनिक बंध कैसे बने हुए हैं, अणु और परमाणु के बीच में किस तरह के बंध बने हुए हैं, क्या आयनिक बंध है या सहसंयोजी बंध है या किस तरह के बंध है, किस तरह के अणु और परमाणु आपस में किस तरह से बंधे हुए हैं, ठीक है।
उस आधार पर हम उनको रासायनिक संगठन के आधार पर हम फिर विभाजित करेंगे। तो भौतिक अवस्थाओं के आधार पर ठोस, द्रव और गैस तीन अवस्थाएं होती है इनकी, ठीक है। भौतिक अवस्थाएं पदार्थ की तीन होती है ना, ठोस, द्रव और गैस। तो इनकी थोड़ी सी हम देख लेते हैं कि इनके गुणों में क्या अंतर होता है। देखो, भौतिक अवस्था कोई पदार्थ किस अवस्था में पाया जाएगा ये निर्भर करता है अंतर आणविक बलों पर, कि पदार्थ के जो अणु है इन अणुओं के बीच में बल कैसा है, ठीक है। अगर बल बहुत ज्यादा है, ठीक है, आकर्षण बल अगर बहुत ज्यादा है और तो इस वजह से ये कण पास पास में रहेंगे और वो ठोस अवस्था में रहेगा। अगर उनके बीच में आकर्षण बल बहुत कम है तो वो गैस अवस्था में पाए जाएंगे। यानी अंतर आणविक आकर्षण बल और उनके बीच की जो अंतराल है, अणुओं के बीच का अंतराल है, यह निश्चित करता है कि पदार्थ कौन सी अवस्था में रहता है, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे हो अंतराल सबसे ज्यादा है, गैस अवस्था है, आकर्षण बल न्यूनतम है, यहाँ आकर्षण बल सर्वाधिक है और इनके बीच में जो अंतराल है वो नहीं के बराबर है, नगण्य अंतराल है। द्रव जो है वो इन दोनों के बीच की अवस्था होती है, ठीक है। तो आकर्षण बल सर्वाधिक होता है ठोसों में, न्यूनतम होता है गैसों में। आकार, अब आकर्षण बल ज्यादा होने से और अणु पास पास में होने से इनका आकार निश्चित होता है और आयतन भी निश्चित होता है। आकार और आयतन दोनों निश्चित होते हैं किसके, ठोस के। जबकि द्रव का आकार अनिश्चित होता है, ठीक है। आप द्रव पदार्थ को जिस भी बर्तन में डालोगे उस बर्तन का आकार ले लेता है वो। जैसे पानी को अगर हम गिलास में या थाली में या बोतल में जिसमें भी डालेंगे वो उसके आकार का ले ले, उसका आकार ले लेगा। तो आकार अनिश्चित होता है लेकिन आयतन निश्चित है, ठीक है। आयतन निश्चित है मतलब जैसे एक लीटर है तो वो एक लीटर ही रहने वाला है, ठीक है। या एक लीटर जित में जितनी जगह है वो एक लीटर के लिए उस बर्तन में एक लीटर को जितनी जगह चाहिए उतनी जगह घेरेगा वो। जबकि यहाँ पर आयतन अनिश्चित है। जैसे अगर आपके पास में कोई पाँच लीटर का बर्तन है और उसमें एक लीटर आप गैस डालोगे तो जरूरी नहीं है कि वो नीचे पेंदे पे ही एक लीटर रहे, वो पूरे स्पेस को, पूरी जगह को कवर कर लेगी, यानी उस पूरी जगह में एक लीटर गैस ही आएगी। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि अनिश्चित है दोनों ही चीजें, आकार भी अनिश्चित है और आयतन दोनों अनिश्चित होता है किसमें, गैस में। कौन सी अनिश्चित है कौन सा निश्चित है, इस, इसको आप ध्यान रखना। निश्चित क्या है, आयतन निश्चित है, ठीक है। एक लीटर है कि दो लीटर है कि पांच लीटर, आप पचास लीटर के बर्तन में अगर पचास लीटर के बर्तन में अगर दस लीटर डालोगे तो क्या वो पूरे पचास लीटर की जगह घेरेगा? नहीं, वो केवल दस लीटर की नीचे पेंदे पेंदे पे जगह घेरेगा। तो ये चीज तो निश्चित हो गई ना, तो आयतन निश्चित हो गया किसका, द्रव का, लेकिन आकार अनिश्चित है, ठीक है। आकार वो जिस बर्तन का होगा उस बर्तन का आकार लेगा। अब घनत्व की बात करें तो उच्चतम घनत्व होता है ठोसों का और गैसेस का निम्नतम घनत्व होता है। घनत्व का यहाँ मतलब क्या है या घनत्व किसे कहते हैं, तो, तो देखो घनत्व होता है प्रति आयतन द्रव्यमान, ठीक है, प्रति आयतन द्रव्यमान की मात्रा कितनी है उसको हम घनत्व कहते हैं। जैसे यानी कम जगह, आयतन का मतलब हो गया यहाँ पर लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, भाई लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, ये हो गया आयतन। तो जैसे मान लो हम आयतन लेते हैं एक मीटर, ठीक है, एक मीटर क्यूब, एक मीटर क्यूब यानी एक मीटर लंबाई, एक मीटर चौड़ाई और एक मीटर गहराई या एक मीटर ऊंचाई, कुछ भी कह लो, इतनी जगह में कितना द्रव्यमान आ सकता है, ठीक है। तो एक मीटर क्यूब में अगर आप जैसे मान लो रुई डालते हो तो रुई कम कम द्रव्यमान आएगा रुई का, जैसे मान लो एक किलो रुई आई इतनी जगह में, जबकि अगर आप यहाँ लोहा भरोगे तो लोहा हो सकता है दस किलो आ जाए। तो घनत्व किसका ज्यादा हुआ, जिसका द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन ज्यादा आएगा, ठीक है ना। जैसे आयतन तो वही रहना दोनों केस में, भाई एक मीटर क्यूब ही आयतन रहना है। अब जैसे मान लो रुई आ रही है केवल एक किलो, ठीक है, तो वन के जी पर मीटर क्यूब, वन के जी प्रति मीटर क्यूब तो हो गया घनत्व किसका, कॉटन का, रुई का। लेकिन लोहे का अगर हमें यहाँ दस किलो आ रहा है तो घनत्व किसको ज्यादा हो गया, लोहे का। मतलब कौन ज्यादा गाढ़ा है वो घनत्व होता है। तो घनत्व सबसे ज्यादा ठोसों का होता है और सबसे कम निम्नतम घनत्व किसका होता है, गैसों का होता है, और द्रवों का घनत्व इन दोनों के बीच में होता है। तो ये इनके कुछ मुख्य गुण थे। अब हम अगला टॉपिक हमारा है कि रासायनिक संगठन के आधार पर पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं। तो रासायनिक संगठन के आधार पर पदार्थों को हम विभाजित करेंगे तत्व, यौगिक और मिश्रण में। अब इनको देखते हैं कि ये क्या है, तत्व क्या है, यौगिक क्या है और मिश्रण क्या है, और इनमें क्या अंतर होता है। देखो ये जो दो रूप है तत्व और यौगिक, ये रासायनिक दृष्टि से शुद्ध पदार्थ है और मिश्रण जो है वो अशुद्ध पदार्थ है। शुद्ध और अशुद्ध क्यों है तो वो अभी मैं आपको बताता हूं। मिश्रण तत्व और यौगिकों को किसी भी अनुपात में मिला देने से मिश्रण बनता है, ठीक है। तत्व या यौगिकों को आपस में किसी भी अनुपात में बिना किसी रासायनिक अभिक्रिया के जब हम मिला दे तो मिश्रण बनता है। जैसे हमने चीनी और पानी मिलाया, चीनी और पानी, चीनी भी यहाँ पर यौगिक है और पानी भी एक यौगिक है, तो दो यौगिकों को आपने किसी भी अनुपात में मिला दिया, मिश्रण है, ठीक है। मिश्रण को हम रासायनिक विधि विधि से इसके जो अवयव है यानी यौगिक है या तत्व है, उन, उनमें उसको बांट सकते हैं या पृथक किया जा सकता है। अब तत्व और यौगिक को समझते हैं। तत्व रासायनिक दृष्टि से तत्व वह है जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है। जैसे ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन में केवल ऑक्सीजन के परमाणु ही होंगे, ठीक है, इसके अलावा और कोई दूसरा नहीं होगा। यौगिक क्या है तो दो या दो से अधिक तत्वों के आपस में रासायनिक अभिक्रिया करके एक निश्चित अनुपात में जब वो नया पदार्थ बनाते हैं तो वो यौगिक होता है। यानी यौगिक में दो या दो से अधिक तत्व होंगे और वो तत्व एक निश्चित अनुपात में मिले हुए होंगे और रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा मिलकर वो बने हुए होंगे। तो यौगिक को अगर हम रासायनिक अभिक्रिया से वापस इसको सरल करें या विभक्त करें, इसका विभाजन करें, तो यौगिक से वापस तत्व प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन तो तत्व वह पदार्थ हो गया, वह मौलिक पदार्थ हो गया जिसको ना तो हम दो या दो से अधिक पदार्थों को संश्लेषित करके बना सकते हैं और ना ही हम इसको किसी भी भौतिक या रासायनिक विधि के द्वारा इसको तोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये है तत्व। तत्व में रासायनिक दृष्टि से क्या होंगे, सारे परमाणु एक जैसे होंगे, यानी जो एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बने वो तत्व है। जैसे ऑक्सीजन एक तत्व है, इसी तरह से लोहा जिसको हम एफ ई आयरन लिखते हैं ये एक तत्व है, एल्यूमिनियम ये एक तत्व है, ऑक्सीजन एक तत्व है, ठीक है, ये सारे तत्व है। और जब दो या दो से अधिक तत्व आपस में संयोग करके यौगिक बनाते हैं तो जैसे ये हो गया पानी, ये एक यौगिक है। क्यों है यौगिक? क्योंकि इसमें दो या दो से अधिक तत्व है। इसमें दो तत्व है, एक हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, और ये दोनों रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा, ठीक है, मिश्रण में रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती, मिश्रण में बस इनको मिक्स करना है जस्ट कैसे भी किसी भी अनुपात में बिना रासायनिक अभिक्रिया के। जबकि यह रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा ये दोनों तत्व हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ने आपस में रासायनिक अभिक्रिया करी और एक नया पदार्थ बनाया जिसको हम कहेंगे जल। और इनके अणुओं के बीच में या एक रास इन इनके बीच में जो अनुपात है ना वो हमेशा निश्चित है। जैसे अगर हाइड्रोजन के दो परमाणु है और ऑक्सीजन का एक परमाणु है, तो परमाणु की संख्या के हिसाब से हमेशा इनका अनुपात दो अनुपात एक ही रहेगा, तभी ये जल होगा। और भार के हिसाब से देखें तो यहाँ हाइड्रोजन का भार है दो और ऑक्सीजन का भार है सोलह, तो इनका अनुपात हो गया एक अनुपात आठ। तो भार के हिसाब से इनका हमेशा अनुपात एक अनुपात आठ ही रहेगा। तो ये है यौगिक, और ये इसमें से जैसे ये हाइड्रोजन है ये तत्व है, ऑक्सीजन ये तत्व है, तो दो या दो से अधिक तत्व जब आपस में रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा संयोग करे, और कैसे संयोग करे, एक निश्चित अनुपात में, तब बनता है यौगिक। तो यौगिक को हम रासायनिक विधि के द्वारा इसको तोड़ा जा सकता है, इसको विभक्त किया जा सकता है, इसके अवयवी तत्वों में जिनसे ये मिलकर बना हुआ है। अगर हम इसको रासायनिक अभिक्रिया करवाएं और इसमें अगर हम इलेक्ट्रिक करंट पास करें तो विद्युत धारा से इसका अपघटन हो जाएगा और हाइड्रोजन गैसें और ऑक्सीजन गैसों में बढ़ जाएगा ये। ठीक, वायु एक मिश्रण है, वायु एक मिश्रण है। क्यों है वायु मिश्रण? क्योंकि इसमें बहुत सारी गैसें हैं, धूल के कण है, है ना, और भी धुआं है, ये सारा मिलकर मिश्रण है और इनका कोई निश्चित अनुपात नहीं है कि कितने धूल कण है, कितनी जो है धुआं है उसमें, या कौन कौन जो गैसें हैं उनका भी अनुपात हमेशा स्थिर नहीं रहता, कभी कम या ज़्यादा होता रहता है। तो ये मिश्रण है हो गया। इसी तरह से समुद्र का पानी, समुद्री पानी जो है ना वो भी एक मिश्रण है, उसमें बहुत सारे नमक घुले हुए हैं, ठीक है, पानी के अंदर बहुत सारे नमक घुले हुए हैं, ठीक है, तो वहां पर पानी खुद एक यौगिक है और पानी के अंदर घुले हुए नमक भी अलग अलग यौगिक है। जैसे मान लो उसमें सोडियम क्लोराइड घुला हुआ है तो सोडियम क्लोराइड ये एक यौगिक हो गया, ठीक है। इसी तरह से पानी, पानी खुद एक यौगिक है, इसमें मान लो और कोई दूसरा नमक घुला, जैसे पोटेशियम क्लोराइड भी घुला है तो ये भी एक यौगिक है। तो दो या दो से अधिक यौगिकों का आपस में किसी भी अनुपात में मिक्स कर देना, उनको मिला देने से मिश्रण बनता है और ये अशुद्ध पदार्थ है। और ये दोनों रासायनिक रूप से तत्व और यौगिक क्या है, शुद्ध पदार्थ है। तत्व क्या है? जो एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बना है वो तत्व है, जिसमें केवल एक ही प्रकार के परमाणु होंगे, ठीक है, दो, दो प्रकार के या तीन प्रकार के नहीं होंगे, ठीक है। जैसे जितने भी तत्व, आप किसी का भी उदाहरण उठा के देख लो, लोहा, तो लोहा में केवल लोहे के ही परमाणु होंगे। जैसे लोहा जो होता है ना वो आयरन एफ ही होता है, तो उसमें केवल एफ ही के परमाणु मिलेंगे आपको, ठीक है। इसी तरह से चांदी सिल्वर एच होता है, तो इसमें आपको केवल सिल्वर चांदी के ही परमाणु मिलेंगे। इसी तरह से सोना गोल्ड जिसको कहते हैं ए यू, तो इसमें आपको केवल यही परमाणु मिलेंगे, इसके अलावा दूसरे नहीं। जो एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बने वो तत्व है। अगर अवस्था के आधार पर देखें तो तत्व ठोस, द्रव और गैस में हम इनको विभाजित कर सकते हैं। ज्यादातर तत्व जो है ठोस अवस्था में मिलते हैं हमें, जैसे सोना, चांदी, तांबा, है ना, एल्यूमिनियम, ये सारे ठोस अवस्था में मिलते हैं। कुछ तत्व है जो द्रव अवस्था में मिलते हैं। देखो यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इसको आप ध्यान से देखो। यानी यहाँ पर ये क्वेश्चन ये बनता है कि वह कौन सा तत्व है जो द्रव अवस्था में पाए जाते हैं। तो द्रव अवस्था में पाए जाने वाले दो तत्व, एक तो है ब्रोमीन और एक है पारा। अब इसमें भी ये प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि वह कौन सी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है, जो कमरे के सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी है, तो वह है पारा, मरकरी जिसको हम कहते हैं। इसका प्रतीक होता है एच जी, हाइग्रोनियम कहते हैं इसको, हाइग्रोनियम, ठीक है, हाइग्रोनियम। इसलिए इसका सिंबल या प्रतीक जो होता है वो एच जी होता है। और ये एकमात्र ऐसी धातु है, एकमात्र ऐसी धातु है जो कमरे के सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाती है। इसी तरह से कमरे के सामान्य तापमान पर यानी 25 डिग्री सेल्सियस पर वह अधातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है तो उसका नाम है ब्रोमीन, ठीक है। ब्रोमीन का जो प्रतीक होता है वो होता है बी आर, ठीक है। ये ब्रोमीन ये वो धातु है, सॉरी अधातु है, ब्रोमीन अधातु है और पारा धातु है जो द्रव अवस्था में पाए जाते हैं, ठीक है। गैस जैसे हाइड्रोजन, क्लोरीन, नाइट्रोजन, ये गैसीय तत्व है। तो ये तो होगी इनकी अवस्था के आधार पर। अब इनके कुछ गुणधर्म है, रासायनिक और भौतिक गुणधर्मों के आधार पर हम इनको धातु और अधातु में भी बांट सकते हैं तत्वों को। आज तक 122 तत्वों की खोज हो चुकी है, वर्तमान में 122 तत्वों की खोज हो चुकी है, जिसमें से बानवे, 92 ऐसे हैं जो प्राकृतिक है, जो प्रकृति में हमको मिलते हैं। बाकी जो है वो प्रयोगशाला में बनाए गए, लेबोरेटरी में जिनको सिंथेसिस किया गया है। तो टोटल 122 है, उसमें से बानवे जो है वो प्राकृतिक तत्व है। और इनमें से ज्यादातर जो है ना वो ज़्यादातर धातु है, अधातु वाले बहुत कम है। अगर हम आवर्त सारणी में देखें ना तो आवर्त सारणी में इन 122 में से, हालांकि आवर्त सारणी में 122 नहीं है, 112 ही बना रखे हैं वहां पर, तो उसमें से ज्यादातर जो है वो धातु है, ठीक है। अगर आवर्त सारणी में के बाईं तरफ सारे धातु वाले तत्व आते हैं और उसके दाहिनी तरफ सारे अधात्विक तत्व आते हैं। जैसे लोहा, चांदी, सोना, तांबा ज्यादातर विद्युत के और धर्मा के चालक होते हैं। विद्युत तार जो होते हैं वो ज्यादातर किसके बनते हैं, या तो एल्यूमिनियम के बनते हैं या फिर वो लोहे के बनते हैं या कॉपर के बनते हैं, है ना। कॉपर और एल्यूमिनियम के ज्यादा बनते हैं, तो वो इसीलिए बनते हैं क्योंकि वो विद्युत के अच्छे चालक है। अच्छा, यहाँ पर एक, एक आपसे प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि वह कौन सा तत्व है या वह कौन सी धातु है जो विद्युत की का सर्वाधिक चालक है या सबसे अच्छा सुचालक है, तो उसका आंसर हो जाएगा चांदी। चांदी जो है वो विद्युत का सबसे अच्छा चालक है, ठीक है। और अधातु जो है वो कुचालक होते हैं। देखो ये सल्फर, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन ये अधातु है, ब्रोमीन भी अधातु है, तो ये सारे कुचालक होते हैं। उष्मा के भी कुचालक है और विद्युत के भी कुचालक है। धातुओं का अगला गुण है आघात वर्धनीय। आघात वर्धनीय या मेलिएबल जिसको हम कहते हैं, इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब ये होता है कि इनको बल लगाकर हम चद्दर में परिवर्तित कर सकते हैं, यानी इनकी चद्दर बन सकती है, है ना, शीट में कन्वर्ट हो सकते हैं। जैसे हमने देखा लोहे के चद्दर होते हैं, एल्यूमिनियम के चद्दर होते हैं, तो लोहा, एल्यूमिनियम ये सब क्या है, धातु है, जबकि किसी भी अधातु के चद्दर नहीं बनाए जा सकते। ये आघात वर्धनीय नहीं है, ये भुरभुरे होते हैं। जब हम इन पे चोट करेंगे, चोट लगाएंगे तो ये टूट जाएंगे भुरभुरे होने की वजह से, ठीक है। अगली इनका गुण है धातुओं का कि ये तन्य होते हैं। तन्य का मतलब है इनके तार खींचे जा सकते हैं, यानी तार बनाए जा सकते हैं, डक्टाइल है। तो जैसे हमने देखा इन सब के तार होते हैं, लोहे के तार देखे हमने, चांदी के, सोना, तांबा, एल्यूमिनियम, इनके तार हो सकते हैं, तार खींचे जा सकते हैं। जबकि ये जो अधातु है सल्फर, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, इनके तार नहीं खींचे जा सकते। अच्छा, यहाँ पर भी एक प्रश्न बनता है देखो कि वह कौन सी धातु है जो सबसे ज्यादा तन्य है, सर्वाधिक तन्य धातु कौन सी? तो इस बार उत्तर हो जाएगा सोना। सोना जो है गोल्ड, वो सर्वाधिक तन्य धातु है। सोना सर्वाधिक तन्य धातु है। एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर लंबा तार खींचा जा सकता है। तो सर्वाधिक तन्य धातु कौन सी हो गई? सोना। सोना सर्वाधिक तन्य धातु है, गोल्ड। ये अतन्य होता है। ध्वनिक, ध्वनिक का मतलब है सोनोरस। सोनोरस यानी ध्वनि करते हैं। जब इनको जैसे हम पीटते हैं ना तो इनमें से एक साउंड निकलता है, एक ध्वनि निकलती है, जबकि ये अतन्य होते हैं। तभी तो स्कूल की जो घंटी होती है वो धातु की बनी होती है, सोनोरस है ये, है ना, ध्वनिक है। और ज्यादातर ये चमकीले होते हैं, ठीक है, इनकी सतह जो चमकीले होते हैं। जैसे अगर आप देखोगे इसके ऊपर जंग भी लग गया, लोहे की किसी पाइप के ऊपर जंग भी लग गया, फिर भी अगर हम उसको काटेंगे ना तो अंदर से जो सतह कट के निकलेगी उसकी जो धार देखो आप, उसमें एक चमक होगी। तो ज्यादातर ये सारे चमकीले होते हैं धातु, और ये जो है वो चमकीले नहीं होते, डल होते हैं अधातु। तो ये इनके कुछ मुख्य गुण थे धातु और अधातु के। भूपटल पर पाए जाने वाले तत्व, भूपरपटल, भूपर्पटी, अर्थक्रस्ट जो सबसे अर्थ की ऊपर वाली परत है जिसको हम अर्थक्रस्ट या भूपर्पटी कहते हैं, उसमें कौन कौन से तत्व पाए जाते हैं और उसमें सर्वाधिक किस तत्व की प्रतिशतता है, उसके आधार पर देखो यहाँ प्रश्न बन सकता है। तो सबसे ज्यादा पाए जाने वाला तत्व यहाँ पर है ऑक्सीजन, ठीक है, लगभग पचास प्रतिशत है ना, उनपचास पॉइंट नौ, लगभग पचास प्रतिशत प्रतिशतता है ऑक्सीजन की। उसके बाद नंबर दो पर है सिलिकॉन, ऐसा ही इसका प्रतीक होता है, छब्बीस प्रतिशत सिलिकॉन की प्रतिशतता होती है भूपर्पटी पर। सिलिकॉन से ही है ना रेत बनती है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड S I O two, ये रेत है, तो सबसे ज्यादा रेत होती है भूपर्पटी पर, इसलिए सिलिकॉन, ठीक है। नंबर तीन पर एल्यूमिनियम है सात पॉइंट तीन प्रतिशत, ठीक है, एल्यूमिनियम होता है। लोहा चार पॉइंट एक प्रतिशत है, और कैल्शियम, कैल्शियम से जो पत्थर बनते हैं, चूना, चूना पत्थर, ये सारे कैल्शियम होता है उनमें, तो कैल्शियम तीन पॉइंट दो प्रतिशत है, ठीक है। तो ये है भूपर्पटी पर पाए जाने वाले सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले तत्व, ऑक्सीजन पचास प्रतिशत, सिलिकॉन छब्बीस प्रतिशत, एल्यूमिनियम सात पॉइंट तीन प्रतिशत, लोहा चार पॉइंट एक प्रतिशत और कैल्शियम तीन पॉइंट दो प्रतिशत। अब मानव शरीर में जो तत्व पाए जाते हैं उनकी औसत मात्रा के हिसाब से देखो, सबसे ज्यादा है ऑक्सीजन पैंसठ प्रतिशत, यहाँ पर भी सबसे ज्यादा ऑक्सीजन ही था पचास प्रतिशत, वहां ऑक्सीजन पैंसठ प्रतिशत। नंबर दो पर देखो वहां पर कार्बन है, कार्बन है अठारह प्रतिशत और हाइड्रोजन है दस प्रतिशत। अब देखो ये सबसे ज्यादा पाए जाने वाले तत्व है, क्योंकि हमारा शरीर किससे मिलकर बनता है, हमारे शरीर में जैसे हम बात करें तो हमारे शरीर में जो पोषक तत्व है ज्यादातर कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन, यही होते पोषक तत्व हमारे शरीर को निर्माण करने वाले जो पोषक तत्व है उसमें कार्ब, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन ही है। तो कार्बोहाइड्रेट की संरचना में भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होता है, वसा की संरचना में भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होता है, और नाइट्रोजन जो प्रोटीन है उसकी संरचना में नाइट्रोजन और आ जाता है। यहाँ पर कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन ये तत्व होते हैं। तो यही चार तत्व है सबसे ज्यादा। सबसे ज्यादा जो है ऑक्सीजन है पैंसठ प्रतिशत, ठीक है, उसके बाद कार्बन है अठारह प्रतिशत, उसके बाद हाइड्रोजन है दस प्रतिशत और फिर चार नंबर पर है नाइट्रोजन तीन प्रतिशत। कैल्शियम जो हमारी हड्डियों में होता है, दांतों में होता है, दो प्रतिशत, ठीक है। तो ये जो तत्व है हमारे शरीर में पाए जाते हैं। यौगिक और तत्व दोनों शुद्ध पदार्थ होते हैं, तो यौगिक भी शुद्ध पदार्थ है, ठीक है। दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु पाए जाते हैं। तत्व में सारे परमाणु एक ही प्रकार के होंगे, ठीक है, जबकि यौगिक में दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु पाए जाते हैं। दो या अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से यह बनता है। जब दो या दो से अधिक तत्व है निश्चित अनुपात में रासायनिक अभिक्रिया करते हैं तब जाके यौगिक बनता है। जैसे हम यहाँ उदाहरण लेते हैं जल का, तो जल में देखो दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु हैं। आप यहाँ देख रहे हो हाइड्रोजन का परमाणु भी है, हाइड्रोजन के कितने परमाणु हैं, दो परमाणु हाइड्रोजन के हैं और एक परमाणु ऑक्सीजन का। जब ये निश्चित अनुपात में संयोग करते हैं रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा तब जाके ये जल बनता है जो एक यौगिक है। अब देखो इनका निश्चित अनुपात भी निश्चित है। अगर हम परमाणु की संख्या के हिसाब से अनुपात लगाए तो यहाँ हाइड्रोजन के दो परमाणु है और ऑक्सीजन का एक परमाणु है। अगर इनके परमाणु भार के हिसाब से अगर इनका अनुपात निकाले तो हाइड्रोजन के एक परमाणु का भार एक होता है, दो परमाणु का भार हो गया दो, ठीक है, दो परमाणु भार जिसको यू लिखते हैं, एटॉमिक मास यूनिट कहते हैं हम उसको ए एम यू, ठीक है, परमाणु द्रव्यमान इकाई। तो यहाँ पर दो है और हाइड्रोजन, इसका ऑक्सीजन का मास होता है, इसका द्रव्यमान होता है सोलह, तो इनके बीच का अनुपात क्या हो गया, एक अनुपात आठ। तो ये निश्चित अनुपात है, इसी अनुपात में हमेशा संयोग करेंगे, इससे ज्यादा का अनुपात नहीं हो सकता। यानी यहाँ पर अनुपात जो है ये बदल नहीं सकता, ये एक अनुपात दो या दो अनुपात चार या चार अनुपात छह और कुछ नहीं हो सकता, हमेशा एक अनुपात आठ ही रहेगा। इसी निश्चित अनुपात में जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में रासायनिक अभिक्रिया करेगी तभी जल बनेगा। अब ये देखो नमक, NaCl खाने का नमक, सोडियम क्लोराइड, तो यहाँ पर आप देख रहे हो दो या दो से अधिक तरह के आपको परमाणु नजर आ रहे हैं। एक सोडियम का परमाणु है यहाँ पर और एक परमाणु क्लोरीन का है। परमाणु संख्या के हिसाब से इनका अनुपात एक अनुपात एक हो गया। परमाणु भार के हिसाब से इनका अनुपात हो गया, सोडियम का होता है तेईस और क्लोरीन का होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव यानी पैंतीस पॉइंट पाँच, ये अनुपात है। इसी तरह से अमोनिया, यहाँ पर आपको देखो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के दो दो तरह के परमाणु नजर आ रहे हैं। अब जैसे मान लो मैं यहाँ पर सल्फ्यूरिक अम्ल लिखता हूँ, सल्फ्यूरिक अम्ल होता है एच टू एस ओ फोर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखो तीन तरह के परमाणु नजर आ रहे हैं, हाइड्रोजन, सल्फर और ऑक्सीजन। तो कहने का मतलब है कि दो या दो से अधिक तरह के परमाणु, और परमाणु भी कैसे संयोग करते हैं, निश्चित अनुपात में रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा, तब बनता है यौगिक। तो यहाँ इनका अब नंबर के हिसाब से, संख्या के हिसाब से एक अनुपात एक अनुपात है, और अगर भार के हिसाब से देखें तो नाइट्रोजन का होता है चौदह और हाइड्रोजन का होता है एक, तो ये अनुपात है। इसी अनुपात में हमेशा संयोग करेंगे तभी अमोनिया बनेगी। इसी तरह से सल्फ्यूरिक अम्ल में भी है, सल्फ्यूरिक अम्ल का भी ये अनुपात निश्चित है। जैसे हाइड्रोजन का ये अनुपात हो गया, परमाणु भार हो गया दो, संख्या के हिसाब से अगर देखें तो हाइड्रोजन दो, सल्फर एक और ऑक्सीजन चार, तो संख्या के हिसाब से तो ये अनुपात हो गया दो अनुपात एक अनुपात चार। और परमाणु भार के हिसाब से इनका अनुपात हो गया हाइड्रोजन का दो और सल्फर का बत्तीस और ऑक्सीजन का एक का सोलह होता है, तो यहाँ पर चार परमाणु है तो चौसठ, ठीक है। तो ये इसी अनुपात में हमेशा रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेंगे, तो ये हो गया यौगिक। अब तो मिश्रण अशुद्ध पदार्थ होता है जो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थ यानी तत्व या यौगिकों के आपस में किसी भी अनुपात में मिला देने से बनता है। रासायनिक संयोग नहीं होता तत्व और यौगिकों का, बिना रासायनिक संयोग के यांत्रिक विधि के द्वारा अगर आपस में मिल जाए तो वो बनता है मिश्रण, ठीक है। अब मिश्रण दो प्रकार का होता है, समांगी और असमांगी मिश्रण। तो समांगी मिश्रण का मतलब हो गया जिसके अवयवों का संगठन समान है, जैसे जैसे चीनी और पानी का मिश्रण, ठीक है। यहाँ पर दो यौगिक, एक तो चीनी और एक पानी है, दोनों को आपस में मिला दिया, ऊपर से नीचे तक समांग अवयव है, समान अवयव मिलेंगे आपको, ठीक है। आप ऊपर से चाहे एक बूंद निकालो चाहे नीचे से एक बूंद निकालो, पूरे पानी का भी वही स्वाद आएगा जो एक बूंद का आएगा, ठीक है। तो ये समांगी मिश्रण है। असमांगी मिश्रण, असमांगी मिश्रण जिसके विभिन्न भागों में अवयवों का संगठन समान नहीं होता। जैसे अगर हम रेत में चीनी मिला दें, ठीक है, तो कहीं पर रेत ज्यादा मिलेगी, कहीं पर चीनी ज्यादा मिलेगी, तो ये हो गया असमांगी मिश्रण। अब पदार्थ के जो मूल कण है परमाणु और अणु, इनकी बात कर लेते हैं। परमाणु और अणु, परमाणु एटम और अणु को मॉलिक्यूल कहते हैं, इनमें क्या अंतर होता है देखो। तो किसी भी पदार्थ तत्व का वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता, लेकिन किसी पदार्थ का वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है तो फिर वो अणु है, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पर एक परमाणु का हम उदाहरण लेते हैं, ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन का परमाणु है और ये ऑक्सीजन का अणु है।
अब इन दोनों में से सबसे सूक्ष्मतम कौन सा है? परमाणु है, ठीक है। लेकिन जब प्रश्न ये आ जाए कि सूक्ष्मतम जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है तो फिर वो है अणु। यानी ऑक्सी, ऑक्सीजन का परमाणु, यानी परमाणु किसी भी तत्व का परमाणु हो वह सूक्ष्मतम कण है, ठीक है, लेकिन ये स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता, ठीक है, इसका स्वतंत्र रूप से अस्तित्व संभव नहीं है। ये या तो अणु के रूप में रहता है, अगर हमें वातावरण में जैसे मान लो ऑक्सीजन लेनी है हमें हवा में से, तो वहां पर हमको ऑक्सीजन परमाणु के रूप में नहीं मिलेगी, वहां हमें ऑक्सीजन या तो मिलेगी किस इस रूप में, अणु के रूप में, या मिलेगी वो यौगिक के रूप में, जैसे वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस के रूप में मिल सकती है, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड एक यौगिक हो गया कार्बन और ऑक्सीजन का। स्वतंत्र अस्तित्व संभव नहीं है परमाणुओं का, ठीक है। केवल कुछ ही गैसें ऐसी है, कुछ निष्क्रिय गैसें ऐसी है जो स्वतंत्र अवस्था में जिनके परमाणु रह सकते हैं, क्योंकि इनका एक अलग कंसेप्ट है। इनका जो बाह्य कक्ष होता है, बाह्य संयोजी कक्ष होता है, वो पूरा भरा हुआ होता है, या उसमें अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए वो किसी दूसरे के साथ में अभिक्रिया नहीं करती, यानी उनका एक परमाणु जो है ना वो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है, किसी दूसरे परमाणु के साथ उसको अभिक्रिया करने की आवश्यकता नहीं होती। तो के, केवल ये एक अपवाद है कि कुछ निष्क्रिय गैसें जो लास्ट अठारहवें ग्रुप में, आवर्त सारणी में अठारहवें ग्रुप की कुछ जो गैसें हैं, ठीक है, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये कुछ गैसें हैं जिनके परमाणु केवल स्वतंत्र अवस्था में रह सकते हैं, बाकी किसी भी तत्व के परमाणु स्वतंत्र अवस्था में नहीं मिलते, ठीक है। परमाणु अगर हमें स्वतंत्र अवस्था में कोई मिलेगा तो वो कौन है? वो है अणु। तो सबसे सूक्ष्मतम कौन है? परमाणु है। लेकिन स्वतंत्र अवस्था में कौन रह सकता है? अणु रह सकता है। ये बात हो गई। अगला देखो पॉइंट, रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग लेता है परमाणु। रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग लेता है, कोई भी रासायनिक अभिक्रिया होती है तो उसमें उसके परमाणु भाग लेते हैं, जबकि रासायनिक अभिक्रिया में अणु भाग नहीं लेते। अगर अणु है तो होता वो अणु ही है पहले, ठीक है। जैसे मान लो आप अभिक्रिया करवा रहे हो, ये अभिक्रिया करवा रहे हो कि कार्बन की अभिक्रिया ऑक्सीजन के साथ में हो रही है, तो यहाँ पर कार्बन का ये अणु है और यहाँ पर भी ऑक्सीजन का अणु है, लेकिन ये पहले परमाणु में बटेंगे, परमाणु में विभक्त होंगे रासायनिक अभिक्रिया में, और फिर परमाणु आपस में संयोग करके नए पदार्थ जो भी उत्पाद है वो नए बनाएंगे। तो रासायनिक अभिक्रिया में परमाणु भाग लेते हैं, अणु भाग नहीं लेते, ठीक है। इसमें पदार्थ के सभी गुण विद्यमान होते हैं, जो भी जैसे ऑक्सीजन का परमाणु है तो वो ऑक्सीजन के सारे गुण दर्शाएगा। इसी तरह से अगर हाइड्रोजन का कोई परमाणु है तो वो हाइड्रोजन के सारे गुण दर्शाएगा। अगर वो लोहे का कोई परमाणु तो उसमें लोहे के सारे गुण पाए जाएंगे। इसी परमाणु के गुणों की वजह से ही तो उस पदार्थ के गुण है। इसी तरह से इसमें भी पदार्थ के सभी गुण विद्यमान रहते हैं। जैसे जल का एक अणु जल के सभी गुण दर्शाएगा, चाहे एक ही गुण है, यानी जो पदार्थ के गुण है वो उसके परमाणु और अणुओं के कारण ही होते हैं। तो ये दोनों में सेम पॉइंट हो गया। अब इसके उदाहरण जैसे देख लेते हैं, यहाँ पर ऑक्सीजन, ये परमाणु परमाणु है ऑक्सीजन, केवल एक लिखा हुआ है ऑक्सीजन ओ, और अगर ये है तो ये ऑक्सीजन का अणु है, ये इसकी परमाणविकता कहलाती है। परमाणविकता, परमाणविकता जिसको एटोमिसिटी कहते हैं। परमाणविकता का मतलब है किसी अणु में परमाणुओं की संख्या। जैसे आप यहां पर देख रहे हो सल्फर में परमाणु की संख्या आठ है, ये सल्फर का एक अणु है, लेकिन इसमें सल्फर के आठ परमाणु है, तो यह सल्फर की परमाणविकता कितनी होगी? आठ हो गई, एटोमिसिटी आठ हो गई। यहाँ ऑक्सीजन की एटोमिसिटी परमाणविकता कितनी है? दो है, क्योंकि ऑक्सीजन के एक अणु में दो परमाणु है। तो अणु में जितने परमाणुओं की संख्या होती है वो उसकी परमाणविकता कहलाती है। तो यहाँ ये सारे अणु है, क्योंकि इनमें आप देखो एक से ज्यादा परमाणु है, ठीक है, ऑक्सीजन। अणु किससे मिलते मिलकर बनते हैं? परमाणु से मिलकर ही अणु बनते हैं। लेकिन क्योंकि परमाणु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकते, इसलिए उनको अणु बनाना पड़ा, इसलिए उनको अणु के रूप में रहना पड़ता है। तो अणु परमाणु से मिलकर बनते हैं, ठीक है। तो ये अणु हो गए कि जिनमें ये इस तरह से ये परमाणुकता है, O two, H two, C L two, S eight, ऐसे अलग अलग हो सकती है। निष्क्रिय गैसों वाले मैंने आपको बता दिया। अब देखो अणु है ना, तो फिर दो प्रकार के हो सकते हैं, तत्वों के अणु और यौगिकों के अणु। अब तत्व क्या है? तत्व एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बना होता है, अभी मैंने आपको बताया। तो तत्व के जो अणु होंगे उसमें क्या होंगे? सभी परमाणु समान प्रकार के होंगे। जैसे कोई भी तत्व ले लो आप, जैसे आपने ले लिया ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन ये जो है ऑक्सीजन का ये अणु है, तो इसमें केवल ऑक्सीजन के ही परमाणु होंगे। और कोई दूसरा तत्व ले लो आप, कोई भी तत्व ले लो, हाइड्रोजन ले लो, क्लोरीन ले लो, कार्बन ले लो, नाइट्रोजन, फास्फोरस, सल्फर, कोई भी तत्व ले लो, उस तत्व में सभी के सभी परमाणु क्या होंगे? एक ही प्रकार के होंगे, ठीक है। ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन के परमाणु, हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन के परमाणु, कार्बन में कार्बन के परमाणु, क्लोरीन में क्लोरीन के परमाणु, ठीक है। जबकि यौगिक क्या होता है? यौगिक में अभी हमने पढ़ा कि दो या दो से अधिक तत्वों के संयोग से यौगिक बनता है, तो फिर उसमें दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु हो जाएंगे। जैसे जल एक यौगिक है तो इसमें दो तरह के परमाणु मिलेंगे हमको, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इसी तरह से नमक में सोडियम और क्लोरीन के परमाणु मिलेंगे। ये मीथेन है तो इसमें कार्बन और हाइड्रोजन के परमाणु मिलेंगे। मान लो सल्फ्यूरिक अम्ल है या नाइट्रिक अम्ल है, जैसे ये नाइट्रिक अम्ल है एच एन ओ थ्री, तो इसमें हमको हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन तीन तरह के परमाणु मिलेंगे। तो अब हम परमाणु की संरचना का अध्ययन करेंगे कि परमाणु की संरचना कैसी होती है, ठीक है। पहले ये माना जाता था कि परमाणु ही सबसे सूक्ष्मतम कण है, इससे इसे और आगे विभाजित नहीं किया जा सकता। जो डॉल्टन की परमाणु की जो थ्योरी है, जो डॉल्टन ने अपना नियम नियम दिया था, जॉन डॉल्टन ने, तो उसमें यह कहा था कि परमाणु सबसे छोटे कण होते हैं, इनसे इनको और आगे विभाजित नहीं किया जा सकता। लेकिन आज के टाइम में हमें पता है कि परमाणु भी और छोटे छोटे कणों से मिलकर बन, बनता है, ठीक है, जिनको उप परमाणु कण कण या सब एटॉमिक पार्टिकल कहते हैं, जिसमें इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, ये तीन मुख्य होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इसके अलावा भी और भी जो है ना कम से कम बीस बाईस प्रकार के इस तरह के और कण है, और और भी उसमें इस तरह के कण हो सकते हैं जिनके ऊपर अभी भी डिस्कवरी वगैरह चल रही है और नए नए कणों की खोज खोजें हो रही है। तो अब उन कणों के बारे में हम पढ़ते हैं कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन, ठीक है, और पाई मेसोन और इस तरह के जो ये जितने भी कण है वो कौन कौन से हैं, उनका आवेश और द्रव्यमान और उनकी स्थिति के बारे में हम पढ़ते हैं। परमाणु के मौलिक कण, स्थायी कण जो है वो तीन है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं। देखो ये परमाणु की संरचना है। परमाणु का केंद्रीय भाग नाभिक कहलाता है, जिसको हम न्यूक्लियस या नाभिक कहते हैं। इसमें दो कण होते हैं, एक तो होता है प्रोटॉन और एक होता है न्यूट्रॉन। पी यानी प्रोटॉन, एन यानी न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ये दो कण नाभिक के अंदर रहते हैं। और तीसरा जो स्थायी कण है इलेक्ट्रॉन, वो नाभिक के चारों ओर ये जो वर्ताकार कक्षाएं होती है, जिनको कक्ष या कक्षा या सेल या ऑर्बिट या वर्ताकार कक्षाएं कहते हैं, इनमें ये चक्कर लगाते रहते हैं इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन की स्थिति कहाँ होती है? नाभिक के बाहर कक्षाओं में होती है। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की स्थिति नाभिक के अंदर होती है। इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो नगण्य होता है, यानी इसको इसका द्रव्यमान नहीं के बराबर होता है। परमाणु का जो भी द्रव्यमान होता है, जो भार होता है, वो इसके नाभिक की वजह से होता है, यानी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की वजह से होता है। ये भारी कण है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन इनके मुकाबले बहुत ही हल्का कण है, इसलिए इसका जब द्रव्यमान की बात आती है तब नाभिक के द्रव्यमान लिया जाता है, इन इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नगण्य होता है, इसलिए इसको इग्नोर कर दिया जाता है। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन की खोज देखो सबसे पहले अठारह सौ सत्तानवे में जे जे थॉम्सन नाम के वैज्ञानिक ने की थी। जे जे थॉम्सन याद रखना, कब करी थी ये भी याद रखना, अठारह सौ सत्तानवे में। स्थिति नाभिक के बाहर होती है, इसकी कक्षाओं में ये स्थित रहता है। इस पर जो आवेश होता है वो ऋणात्मक आवेश होता है। ठीक है, प्रोटॉन पर धनात्मक आवेश होता है। ये जो न्यूट्रॉन है ये तो आवेश रहित है और प्रोटॉन पर धनात्मक आवेश है और बराबर है इलेक्ट्रॉन के। ठीक है, और इलेक्ट्रॉन का आवेश है ऋणात्मक और कितना है एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम, इतना ही आवेश हो जाएगा प्रोटॉन का, यहाँ माइनस की जगह प्लस आ जाएगा। एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम आवेश होता है इलेक्ट्रॉन पर। कूलाम आवेश का ऐसा ही मात्रक है। ठीक है, कूलाम नाम के वैज्ञानिक के सम्मान में रखा गया है। कूलाम जो है वो उसका ऐसा ही मात्रक है, किसका, आवेश का। इसका द्रव्यमान देखो बहुत कम है, माइनस इकतीस, तो माइनस इकतीस बहुत ज्यादा कम हो गया है, इसलिए नगण्य मानते हैं इसको। नौ पॉइंट एक गुणा दस की घात माइनस इकतीस, दस की घात माइनस इकतीस, ठीक है, इतना एक किलोग्राम में है, तो बहुत ही नगण्य द्रव्यमान है इसका, इसलिए इसको इग्नोर कर दिया जाता है। अगला हमारा कण है प्रोटॉन। ठीक है, प्रोटॉन की खोज उन्नीस सौ उन्नीस में गोल्डस्टीन ने की थी। इलेक्ट्रॉन की खोज अठारह सौ सत्तानवे में जे जे थॉम्सन ने की थी, ये उसके बाद में, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन, उसके बाद में उन्नीस सौ उन्नीस में गोल्डस्टीन ने इसकी खोज की थी। और इसकी स्थिति होती है नाभिक में, ये नाभिक में पाया जाता है। ठीक है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में होते हैं। इस पर आवेश इलेक्ट्रॉन के बराबर ही होता है, धनावेश होता है। एक पॉइंट छह गुणा दस की घात वहां माइनस उन्नीस था, यहाँ प्लस में उन्नीस है, कूलाम धनावेश होता है। इसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के मुकाबले बहुत ज्यादा होता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नौ पॉइंट एक गुणा दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम था, यहाँ पर देखो दस की घात माइनस सत्ताईस है, और माइनस में जितनी घात कम होती है उतना ही ज्यादा होता है। ठीक है, तो माइनस सत्ताईस और माइनस इकतीस में कम कौन है, माइनस सत्ताईस, तो इसका ज्यादा है। एक पॉइंट छह सात गुणा दस की घात माइनस सत्ताईस किलोग्राम इसका द्रव्यमान होता है। इसको प्रोटॉन नाम रदरफोर्ड ने दिया था। देखो इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, खोज गोल्डस्टीन ने करी थी लेकिन नाम इसको रदरफोर्ड ने दिया था प्रोटॉन नाम। ठीक है, उससे पहले इसने इसका कोई नाम नहीं दिया था, इसको केवल धनावेशित कण कहा था। ठीक है, जब गोल्डस्टीन ने अपना प्रयोग किया था और उसमें वो कैथोड किरणों कैथोड किरणें जो मिली थी उसको, उसमें इसने नाम दिया था, आ, केवल धनावेशित कण कहा था गोल्डस्टीन ने, लेकिन नाम इसको रदरफोर्ड ने दिया था। रदरफोर्ड का जो प्रयोग था परमाणु संरचना से संबंधित, जो स्वर्ण प्रपत्र पर उसने रचना का, जिसमें उसने गोल्ड पत्थर के ऊपर जो है ना अल्फा कणों की बमबारी करवाई थी, तब ये जो प्रोटॉन की जो था, तब इसको इसने नाम दिया था, प्रोटॉन नाम दिया था वो वाले। एक चीज यहाँ पर याद रखना, देखो परमाणु क्रमांक जो होता है, हम परमाणु क्रमांक पढ़ेंगे आगे। परमाणु क्रमांक होता है ना, जैसे एक नंबर पे हाइड्रोजन है, दो पे हीलियम है, तीन पे लिथियम है, है ना, कार्बन छह पे, ऑक्सीजन आठ पे। परमाणु क्रमांक का मतलब है प्रोटॉनों की संख्या, जितने उसमें प्रोटॉन होते हैं ना, प्रोटॉन जितने प्रोटॉन है उतना ही उसका परमाणु क्रमांक होता है। यानी परमाणु क्रमांक किससे निश्चित होता है, प्रोटॉनों की संख्या से। उसके नाभिक में कितने प्रोटॉन है, जिसके नाभिक में एक प्रोटॉन है उसका परमाणु क्रमांक एक है, जिसके नाभिक में दस प्रोटॉन है उसका परमाणु क्रमांक दस है। तो परमाणु क्रमांक क्या हो गया, प्रोटॉनों की संख्या, नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या नहीं।
इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या हमेशा बराबर होती है। जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही उस परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन होते हैं। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या बराबर होती है, न्यूट्रॉन कम या ज्यादा हो सकते हैं। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या हमेशा बराबर होती है। हमारा मुख्य मौलिक कण है न्यूट्रॉन, ठीक है। न्यूट्रॉन की स्थिति भी वही है, नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में होते हैं, इलेक्ट्रॉन वर्ताकार कक्षों में चक्कर लगाते हैं, तो न्यूट्रॉन की स्थिति नाभिक में होगी। खोज इसकी 1932 में जेम्स चैडविक ने की थी। इस पे प्रश्न पूछा जाता है बहुत बार। 1932 में जेम्स चैडविक ने इसकी खोज की थी, ठीक है। आवेश, ये आवेश रहित है। प्रोटॉन देखो, प्रोटॉन पर प्लस, पी प्लस, प्रोटॉन पर प्लस यानी धनावेश है, इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश है, माइनस है, और न्यूट्रॉन पर, न्यूट्रॉन क्या है, न्यूट्रल है। न्यूट्रल यानी कुछ नहीं, न्यूट्रल, न्यूट्रॉन न्यूट्रल है, न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं, वो न्यूट्रल है। प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज है, पी पी प्लस या पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज है, ऋणावेश है, और न्यूट्रॉन न्यूट्रल है, कोई आवेश नहीं। आवेश रहित होता है। द्रव्यमान प्रोटॉन के बराबर होता है, जितना प्रोटॉन का द्रव्यमान है उतना ही न्यूट्रॉन का द्रव्यमान होता है, और कितना होता है, एक पॉइंट छह सात गुणा दस की घात माइनस सत्ताईस किलोग्राम। प्रोटॉन का द्रव्यमान और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान दोनों मिलकर बनता है उस परमाणु का द्रव्यमान, ठीक है। तो परमाणु का द्रव्यमान का मतलब क्या हो गया, उसके प्रोटॉन का द्रव्यमान और उसके न्यूट्रॉन का द्रव्यमान का योग उस परमाणु का द्रव्यमान होता है। जैसे ऑक्सीजन का अगर हम परमाणु द्रव्यमान की बात करते हैं तो ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक तो आठ है, लेकिन इसका परमाणु द्रव्यमान सोलह है, सोलह यू लिखते हैं इसको, ठीक है, सोलह परमाणु भार कह सकते हैं हम इसको। तो ऐसा क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन के पास में आठ तो है प्रोटॉन और आठ ही न्यूट्रॉन है, तो आठ प्रोटॉनों का भार हो गया आठ यू और आठ न्यूट्रॉनों का भार हो गया आठ यू, कुल कितना हो गया सोलह यू. तो परमाणु भार हम देखते हैं, ज्यादातर जो परमाणु है, जो तत्व है, उनका परमाणु भार जो है वो उनके परमाणु क्रमांक का दुगुना होता है, ठीक है। वो इसीलिए होता है क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों का भार जुड़ता है जब परमाणु भार में, क्योंकि उसके नाभिक के भार होता है परमाणु भार में। ये एक अस्थायी कण है, इसका अर्ध आयु सत्रह मिनट होता है और इसका उपयोग नाभिक के विखंडन की अभिक्रिया में और चिकित्सा में और जीव विज्ञान में इसका प्रयोग होता है। तो नाभिक के विखंडन की जो अभिक्रिया होती है, नाभिक के संलयन और नाभिक के विखंडन दो तरह की अभिक्रिया होती है, तो उसमें नाभिक पर न्यूट्रॉन की बमबारी करवाई जाती है, तो वहां पर इसका अगला कण है पॉजिट्रॉन। देखो जैसा नाम से स्पष्ट हो रहा है, पॉजिट्रॉन यानी पॉजिटिव, धनावेश होता है इस पर, ठीक है। तो इसका आवेश हो गया धनावेश, और कितना होता है, जितना इलेक्ट्रॉन का होता है उतना ही आवेश इसका होता है। इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव होता है, ऋणात्मक होता है, और इसका धनात्मक होता है, यानी आवेश में ये प्रोटॉन के बराबर कह लो, यानी प्रो, प्रोटॉन के जैसा ही है ये कण आवेश में, और आवेश में ना प्रोटॉन के बराबर है, लेकिन द्रव्यमान में ये इलेक्ट्रॉन के बराबर है। इसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान जितना ही होता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान भी यही है, नौ पॉइंट एक गुणा दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम। अब देखो आवेश और द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के विपरीत होने के कारण इसको एंटी इलेक्ट्रॉन कण कहते हैं, ये याद रखना, पूछा जा सकता है एंटी इलेक्ट्रॉन कण कौन सा है, तो पॉजिट्रॉन है। क्यों है? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन के एंटी यानी विपरीत है। कैसे विपरीत है कि इलेक्ट्रॉन का जो इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश है वो है ऋणावेश और इस पर जो आवेश है वो धनावेश है, और जितना द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन का उतना ही द्रव्यमान इसका है। अब इलेक्ट्रॉन के विपरीत तो हम प्रोटॉन को कह सकते हैं आवेश के हिसाब से तो, लेकिन द्रव्यमान में नहीं, क्योंकि द्रव्यमान प्रोटॉन का बहुत ज्यादा होता है। प्रोटॉन का द्रव्यमान अभी हमने देखा माइनस सत्ताईस, जबकि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान माइनस इकतीस, ठीक है। तो इसका द्रव्यमान भी इलेक्ट्रॉन के बराबर है और आवेश भी इलेक्ट्रॉन के बराबर है, लेकिन विपरीत है, आवेश विपरीत है। यहाँ पर धनावेश है और इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश है, इसलिए इसको हम कहेंगे एंटी इलेक्ट्रॉन कण। एंट्रो और इलेक्ट्रॉन के विपरीत चक्रण होता है, इलेक्ट्रॉन का जो चक्रण है उसके विपरीत चक्रण होता है। जैसे मान लो इलेक्ट्रॉन का अगर ये है चक्रण तो इसका इनके विपरीत, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज इस तरह से। और एक पॉजिट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन मिलकर दो गामा फोटोन बनाते हैं, ये भी आप याद रखना, इस पर भी क्वेश्चन बन सकता है। एक पॉजिट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन, एक पॉजिट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन मिलकर दो गामा फोटोन बनाते हैं। अगला हमारा कण है न्यूट्रिनो, ठीक है। देखो न्यूट्रिनो जैसा नाम से पता चल रहा है न्यूट्रल है, तो आवेश रहित है, द्रव्यमान व आवेश रहित मूल कण। देखो एक बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण बात है ये कि ऐसा कौन सा मूल कण है जिसका जिसके पास न तो द्रव्यमान है और न ही आवेश है, ठीक है। द्रव्यमान और आवेश दोनों नहीं है। बहुत सारे ऐसे कण हैं जिनके पास इनमें से एक नहीं है, द्रव्यमान नहीं है या आवेश नहीं है, जैसे आवेश, लेकिन ये न्यूट्रिनो एक ऐसा कण है जिसके पास न तो द्रव्यमान है न ही आवेश है। जैसे इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान को हम लगभग नगण्य मानते हैं, लेकिन उसके पास आवेश है, सॉरी न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन के पास में आवेश नहीं है लेकिन द्रव्यमान है उसका, लेकिन द्रव्यमान और आवेश दोनों नहीं है, ऐसा कौन सा कण है? तो ऐसा कण है न्यूट्रिनो। ध्यान रखना, न्यूट्रिनो के पास न द्रव्यमान और न आवेश है। इसकी खोज 1930 में पाउली ने की थी। अगला हमारा कण है पाई मेसोन। पाई मेसोन की खोज 1935 में युकावा युकावा नाम के वैज्ञानिक ने की थी। युकावा, पाई, ये तीन प्रकार के होते हैं। देखो धनात्मक भी होते हैं, पाई धनात्मक, पाई ऋणात्मक और पाई उदासीन। तो तीनों आवेश के हिसाब से ये धनात्मक, ऋणात्मक और उदासीन तीन प्रकार के होते हैं। ये याद रखना, इसमें मुख्य चीज ये है कि इसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का 270 गुना होता है, यानी वह कौन सा कण है जिसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन का 270 गुना होता है, तो वह है पाई मेसोन। इसका अल्पकाल होता है, देखो दस की घात माइनस आठ सेकंड के लिए बनता है और फिर नष्ट हो जाता है, अस्थायी है। दस की घात आठ कितना कम समय होता है आप सोचो, दस की घात माइनस आठ सेकंड के लिए केवल बनता है और फिर नष्ट हो जाता है, तो अस्थायी है गया। द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन का दो सौ सत्तर गुना होता है। युकावा ने उन्नीस सौ पैंतीस में इसकी खोज की थी। ये याद रखना, न्यूट्रिनो द्रव्यमान और आवेश रहित मूल कण न्यूट्रिनो। अब बात करते हैं फोटोन की। फोटोन क्या होता है? तो देखो ये ऊर्जा के छोटे छोटे बंडल पैकेट्स होते हैं। फोटोन जो है ना वो प्रकाश ऊर्जा कह लो इसको हम, या कोई भी ऊर्जा है तो वो हमेशा जैसे प्रकाश में है तो प्रकाश में क्या होता है, फोटोन होते हैं, है ना। ऊर्जा के छोटे छोटे पैकेट है, बंडल है। ये प्रकाश की चाल से ही गति करते हैं। इनकी प्रकाश की चाल जितनी होती है तीन गुणा दस की घात पांच किलोमीटर प्रति सेकंड। अगर इसको मीटर में लिखेंगे तो पांच की जगह आठ हो जाएगा, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। तो प्रकाश की चाल से गति करने वाले ऊर्जा के छोटे छोटे बंडल होते हैं फोटोन। इनका विराम द्रव्यमान शून्य होता है, यानी अगर ये विराम अवस्था में है तो इनका द्रव्यमान शून्य है, ठीक है, विराम अवस्था में इनका द्रव्यमान शून्य है।
ये मुख्य बात ये है, देखो सभी प्रकार की विद्युत चुंबकीय तरंगों का निर्माण फोटोनों की गति करने से ही होता है। जितनी भी विद्युत चुंबकीय तरंग, तरंगें होती है जिनसे संचार और ये सब रेडियो में, टीवी में, मोबाइल में, इन सब विद्युत चुंबकीय तरंगों का निर्माण फोटोनों की गति करने से होता है। जब फोटोन गति करते हैं तभी विद्युत चुंबक जो है तरंग, विद्युत चुंबकीय तरंगे वो आगे गति करती है। ये परमाणु के भाग नहीं है, परंतु विभिन्न नाभिकीय क्रियाओं जैसे विखंडन और संलयन के समय निकलते हैं। तो ये परमाणु के भाग नहीं है, जिस तरह से इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन परमाणु के भाग है, उस तरह से परमाणु के भाग नहीं है, लेकिन जो नाभिकीय क्रियाएं होती है, ठीक है, नाभिक का संलयन, टूटना और वापस जुड़ना, संलयन और विखंडन, ये जो अभिक्रियाएं होती है इसमें ये निकलते हैं। तो ये मुख्य कण थे, मूल कण थे जो परमाणु के थे, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है चैनल को। इसी तरह का सामान्य विज्ञान से संबंधित जो बेसिक कंसेप्ट है वो कंसेप्ट और उससे संबंधित बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न जो बन सकते हैं वो मैं आपके लिए लेकर आऊंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।